हे गाइस आज इस वीडियो में हम देखेंगे label tag के बारे में। जो HTML में लेबल यूज होते हैं राइट उनको हम देखेंगे कि उनका क्या यूज होता है। तो एक फाइल क्रिएट करेंगे यहाँ पे tutorial thirty two dot H T M L H T M L okay और इस फाइल में जो है हम यहाँ पे एच टी एम एल का बेसिक कोड लिख लेंगे और यहाँ पे लिखते हैं label tag label tag right file को सेव करते हैं, ब्राउज़र में चलते हैं और यहाँ पे ओपन कर लेते हैं फाइल को। तो यहाँ पे 32 वाली फाइल यहाँ पे ओपन हो जाएगी। ओके, तो अब यहाँ पे समझते हैं label tag. देखिए label tag एक सिंपल सा टैग है जो कि इनपुट फील्ड्स के साथ ये एसोसिएटेड होता है। जैसे कि जैसे कि मान लीजिए हमने कोई फील्ड बनाई, ठीक है, अब उस फील्ड में हम उस फील्ड को हम एसोसिएट कर देंगे लेबल के साथ। तो लेबल पे अगर हम वो लेबल पे क्लिक करते हैं तो वो एक्टिविटी हमारे इनपुट फील्ड पे भी अप्लाई हो जाएगी, राइट। जैसे कि हम देखते हैं इसको यूज करके, यहाँ पे एक फॉर्म क्रिएट करते हैं, राइट, और इस फॉर्म में हम क्या करते हैं कि इनपुट फील्ड बना लेते हैं, ठीक है। टेक्स्ट हमने किया और इसके बाद यहाँ पे हम लिखते हैं आईडी, ठीक है, आईडी का यूज करते हैं। यहाँ पे कुछ दे देते हैं, जैसे एफ नेम हमने दे दिया, ठीक है, और यहाँ पे हम प्लेस होल्डर लिख देते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं फर्स्ट फर्स्ट नेम, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे क्या करते हैं, सेव करते हैं फाइल को और यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो ये हमारे पास एक इनपुट फील्ड आ गई, ठीक है। अब यहाँ पे हम label tag का यूज करते हैं, तो यहाँ पे लिखते हैं लेबल, लेबल, ठीक है, लेबल का ओपनिंग एंड क्लोजिंग टैग, ठीक है। अब इसके साथ यहाँ पे देख रहे हो एक फॉर, यहाँ पे फॉर एट्रीब्यूट आ रहा है, राइट। अब इस फॉर में क्या करते हैं, यहाँ पे जो आईडी हमने ले रखी है, राइट, इसका नेम यहाँ पे पास कर देते हैं। ये जो एफ नेम लिया है ये वाला इस वाले में हम पास कर देंगे, ठीक है। अब ये क्या हो गया कि ये लेबल जो है इस वाली फील्ड से, पर्टिकुलर इस फील्ड से क्या हो गया, एसोसिएट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे लिख देते हैं फर्स्ट नेम, फर्स्ट नेम, ठीक है। फाइल को सेव करते हैं तो ये देखो गाइस, यहाँ पे क्या किया, फर्स्ट नेम आ गया, ठीक है। अभी देख रहे हो जैसे कि अगर हमें कुछ लिखना है, ठीक है, तो इस पे जाकर के जब क्लिक करेंगे तो जाकर के ये क्या होगा, यहाँ पे लिख सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से, ठीक है। अब देख दिखाते हैं आपको ये लेबल का क्या यूज होता है। अब देखिए हम यहाँ पे अभी क्लिक नहीं कर रहे हैं, अब इस फर्स्ट नेम पे क्लिक कर रहे हैं, ठीक है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ऑटोमेटिक हमारी फील्ड जो है वो हमारी फोकस्ड हो गई है, ठीक है। अब वहां पे हम लिख सकते हैं कोई भी इस तरीके से, देख रहे हो, बिना इनपुट पे क्लिक किए बिना, ठीक है, ये देखो इस तरीके से। तो यही यूज होता है हमारा इन label tag का, राइट। अब इसके साथ मान लीजिए हमें क्या बनाना है, एक इनपुट फील्ड बनानी है, इनपुट, ठीक है, और इसमें हमें फाइल इमेज अपलोड करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख दिया हमने इमेज और यहाँ पे दे दिया फाइल, ठीक है, आईडी का नेम फाइल दे दिया, ठीक है। और अभी क्या करते हैं, यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो ये देखो अभी यहाँ पे हम बी आर टैग लगा देते हैं, बी आर, ओके, ये हो गया। तो हमारे पास क्या हो गया, यहाँ पे एक फाइल आ चुकी है यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए जैसे इस पे क्लिक करते हैं तो ये हमारे पास ओपन हो जाएगा इमेजेस वाला, ठीक है, यहाँ से इमेज को सेलेक्ट कर सकते हैं, ओके। तो जैसे कि हम चलते हैं यहाँ पे और इमेजेस को सेलेक्ट कर लेते हैं, ओके, तो इसमें से कोई इमेज सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए ये इमेज हमने क्या किया, सेलेक्ट कर लिया, तो ये हमारी इमेज सेलेक्ट हो गई, ठीक है। अब मान लीजिए हमें ये वाली चीज़ अच्छी नहीं लग रही कि मैं इस इस बटन को नहीं यहाँ पे लगाना चाहता, ठीक है, मैं कस्टम बटन बनाना चाहता हूँ, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, तो देखिए, तो हम कर सकते हैं ऐसा कुछ कि हम यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे लिखते हैं लेबल, ठीक है, लेबल लिख दिया। और यहाँ पे जो हमने आईडी ले रखी ना, इसको हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको हम यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे हम क्या कर देते हैं, यहाँ पे इसको एसोसिएट कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे लिख देते हैं अपलोड इमेज, ठीक है, अपलोड इमेज, ठीक है। फाइल को चलते हैं, यहाँ पे सेव करेंगे तो ये देखो अब यहाँ पे ये हमारे पास एक लेबल आ गया, ठीक है। अब इस पे देखिए, हम इस पे अभी नहीं क्लिक कर रहे हैं, सिर्फ इस पे क्लिक कर रहे हैं। जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे तो ये देखो तब भी हमारे यहाँ पे ओपन हो रहे हैं। अब इसको हम आसानी से यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, ये देखो अपलोड हो गई, ठीक है। तो इस तरीके से काम कर सकते हैं, ठीक है। अब मान लीजिए इसको हमें हटाना है और इसको हमें डिजाइन करना है, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, इसको हम यहाँ पे डिस्प्ले नन कर सकते हैं, स्टाइल यहाँ पे एट्रीब्यूट यूज करेंगे और यहाँ पे कहें डिस्प्ले, डिस्प्ले यहाँ पे नन कर देते हैं, ठीक है। ये हमने क्या किया, डिस्प्ले नन कर दिया स्टाइल लगा करके, तो यहाँ पे ये देखें, ठीक है। अब ये वाला हमारा चला गया इनपुट फील्ड, ठीक है। अब ये हमारा लेबल सिर्फ बचा है, ठीक है। अब देखिए इस पर जब क्लिक करते तो ये देखो ऑटोमेटिक यहाँ पे ओपन हो रहा है, ठीक है, और ये अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। अब इसको हम एक बटन के थ्रू स्टाइल कर सकते हैं, राइट। जो भी इसके साथ करना चाहो वो आप बहुत ईजिली कर सकते हो, राइट। तो ये काम होता है हमारा इनपुट फील्ड जो होती है उनके साथ ये label tag काम करता है, राइट। ये किसी भी फील्ड के साथ जो है इसको आप यूज कर सकते हो, तो यही काम होता है label tag का। तो I hope guys ये label tag आपको समझ में आया होगा। Thank you so much for watching the video. See you in the next video guys, take care.